असलाम अलेकुम मुगलाका में खुश्यांदीद हम अक्सर रोट पे जब देखते हैं रगडा या पानी पुड़ी का ठेला तो हमारे मुझ में पानी आ जाता है एक सिंपल सी रैसेपी है जो रमजान में हम अक्सर हमारे घरों में बनाते हैं दस्तर खान की जीनर बढ़ जात है इसके लिए हमने लिया है सफैद मटर इसे हमने आठ से साथ गंटे के लिए पहले ही भीगो दिया था यह अच्छी तरह से फूल गई है अब हम इसमें डालेंगे हाफ टीस्पून हल्डी पाउडर एक टीस्पून नमक आपसू आधा नुसार लें कूकर को करेंगे हम बन और इसे प्रेशर आने के बाद हम इसे आधा गंटे तक पकने देंगे तांके हमारी मटर अच्छी तरह से गल जाए हमने एक फ्राइपेन को गरम पे रख लिया है अब हम इसमें कुछ मसाले भूनें चार सूखी लान मिर्चली है इसे हम भूनेंगे ताकि इसका मौश्चर भी निकल जाए और इसका कच्चापन भी निकल जाए दोटी बली स्पून अक्खा धन्या अक्य धन्या को भी हम अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक के इनसे अच्छी सी खुश्बू ना आने लगे और इनका हलका सा कलर ना चेंज हो जाए एक टी स्पून जीरा इन्हें अच्छी तरह से भून लें मसालों को अगर आप चाहें तो ज्यादा सा मसाला बनाके एक टाइट डब्बे में बन करके रख लिए आपको रमजान में बहुत ही आसानी होगी कि आपका जब मन करें आप इसे बना लें और खा लें बहुत ही सिंपल सी रेसेपी है और बहुत ही जटपट बन के तैयार हो जाती है मसाले से बड़ी अच्छी खुश्बू आने लगी है जब आप ये रगड़ा बना के खाएंगे तो आप इस ट्रेट का रगड़ा खाना भूल जाएंगे ये इतना टेस्टी होता है चलिए हमारी मटर अच्छी तरह से गल गई ये देखिए अब हम प्लेट में रगड़ा निकालेंगे हमने जो मसाले भून के पीसे थे रगड़े का मसाला हम इस पे अच्छी तरह से डाल देंगे आप अपने सुआप के इसाफ से कम या ज्यादा डाल सकते अब हम इसमें डालेंगे हरी चटनी ये वो ही हरी चटनी है जो हम अक्सर पकोड़ों के साथ खाते हैं इसके साथ ही हम डालेंगे थोड़ी मली गुड की चटनी आप चाहिए तो इसे घर पे भी बना सकते और आप चाहिए तो अप्तो मार्कीट में भी मिलने लगी है इमली गुड की जपनी साथ ही डानेंगे बारीक कटी हुई प्याज थोड़े से नाइलोन से हो बारीक कटा हरा धनिया पुदिना और ये हैं लेमन अगर आप ज्यादा खटा खाना पसंद करते हैं तो आप लेमन डाल के खाएं अगर आपको नहीं पसंद तो आप ना भी डालें इसे अच्छी तरह से मिला ले और खाएं आपका मज़ेदार चटखारेदार रगडा तयार है आपको हमारी रेसेपी कैसी लगी पसंद आए तो लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और सबस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूलें अगली रेसेपी में फिर मिलेंगे तब तक के लिए लिए लाफिज